Hi friends, मेरा नाम है Sandeep और चैनल का नाम है Digital Indian, the channel with the Y Factor और finally launch हो गया है OnePlus 6, the flagship killer, so called the flagship killer बिकोज अब यह flagship killer बनते-बनते, लगबख flagship phone बनता जा रहा है 2014 के अंदर जो phone launch हुआ था, 18,000 रुपे में वो 2018 आते-आते, लगबख पहुँच गया है 35,000 रुपे पे और अगर Avenger Infinity model की बात करूँ, तो वो 45,000 रुपेज का तो इसलिए मैंने थोड़ा सा बोला कि flagship killer से लगबख flagship बनने की एक रास्ता जो है उस पर चल पड़ा है OnePlus 6 और इनका जो never settle formula है, वो लगबख pricing के अंदर भी चल रहा है यहाँ पर भी यह settle नहीं हो रहे है, 18,000 से बढ़ते बढ़ते 40,000 तक पहुँच गए है, 40,000 की range तक पहुँच गए है दोस्तो OnePlus जाना जाता है अपनी amazing specs के लिए और unbelievable price पे वो specs देने के लिए, तो पहले जान लेते हैं इसकी specification इसके अंदर आपको मिलता है snapdragon का 845 का processor, Adreno का 630 का GPU 6GB और 8GB के दो इसके अंदर RAM के variant आपको मिलेंगे साथ में आपको मिलेगी 64GB, 128GB और 256GB के storage variant मतलब कि 3 variant आपको storage के अंदर मिलने वाले हैं और RAM के अंदर आपको 2 variant मिलने वाले हैं 6.3 inches के आपको screen मिलेगी जो 280 x 1080 की AMOLED display है 3300 mAh के आपको battery इसके अंदर मिलने वाले है dual camera इसके अंदर आपको 16MP प्लस 20MP का दोनों के अंदर आपको 1.7 का aperture मिलने वाला है जो main 16MP वाले camera का sensor है वो Sony का MX500 series का है और जो secondary camera है 20MP का उसके अंदर आपको 300 series का 376 का Sony का आपको sensor मिलने वाला है और ये सब आपको मिलता है 35,000 रुपे के अंदर तो फिर से एक बार कमाल कर दिया है OnePlus ने और ये साबित कर दिया है कि वो deliver कर सकते हैं बहुत अच्छी specs एक unbelievable price के अंदर तो 35,000 के अंदर आपको ये specification मिल रही है दे रहा है तो definitely ये एक काफी अच्छा phone होने वाला है इस range के अंदर इसके अंदर आपको मिलता है एक नया OnePlus design glass का आपको back मिलने वाला है camera position भी अब इन्होंने change कर दी है एक बड़ी screen मिलेगी और इस screen के अंदर आपको मिलेगा एक notch दोस्तो पिछले कुछ महीनों के अंदर जितने भी phone launch हो रहे हैं लगबग सभी के अंदर जो flagship phone है जो काफी अच्छी range के अंदर जो मिलते हैं उन सभी के अंदर आपको notch देखने को मिल रही है सेम चीज आपको OnePlus के अंदर देखने को मिल रही है लेकिन इसकी notch थोड़ी से छोटी है और एक notch के अंदर मैंने जो देखा है वो आप software के थुरू इसको आप हटा सकते हैं तो एक plugin इसके अंदर दिया गया है कि अगर आप चाहते है notch की तरह यूज़ करना तो उसके तरह यूज़ कीज़े अदरवाइस notch की जगए आप उपर एक black color का मली जैसे head की बात जैसे chin पे थोड़ा सा आपको मिलता है bezel उसे तरीके से आपको head पे वो bezel मिल जाएगा तो एक form factor आप उसमें देख सकते हैं बाकि अगर आप काफी सारे लोग comfortable हो चुके हैं अगर आप comfortable हो गए है तो अगर आप comfortable है तो आप notch के साथ इस्तमाल कर सकते हैं और अगर आप comfortable नहीं है तो OnePlus ने आपको इसके अंदर एक facility दी है कि आप इसको without notch भी आप यूज़ कर सकते हैं वैसे इसकी notch के अंदर एक तरफ tech तो एक तरफ आइकन है तो काफी खास यह जगे लेता नहीं है curve shape इसके अंदर आपको देखने को मिलेगी जो कि OnePlus के अंदर normally हमेशा से देखने में मिली है एक चीज इसने disappoint किया वो है इसके अंदर wireless charging आपको आपको नहीं मिल रही है बाकि तीन color variant इसके अंदर आपको मिलेगी mirror glossy black, एक white है मतलि अजीब सा white है यह pure white तो मैं इसको नहीं बोल सकता हूँ साथ ही मैं आपको मिलेगा matte black एक अलग variant है, एक glossy black है और एक matte black है और एक white है और normally मैंने दिखा है जितने लोग भी OnePlus खरीते हैं वो अलग से इसके अंदर screen guard या आपको एक back cover अलग से लगा लेते हैं तो हो सकता है सेम चीज़ आप करने वाले है तो तीनो variant तीनो color जो भी आपको मिलने वाले है आप अलग से इसके नदर skin या guard अलग से लगा सकते हैं बात करते हैं इसके fingerprint scanner की जो की vertical मतलि कैमरा के नीचे आपको दिया गया है और front में आपको मिलता है 84% body to screen ratio और दोस्तों ये तो लगबग सबको expected ही था कि जो screen है वो इस तरीके से कुछ होने वाली है काफि सारे leaks तो निकल के आई गए थे इसके बाकि dash charging का support आपको इसके अंदर मिलता है oxygen OS आपको इसके अंदर मिलेगा 3.5 mm jack thank god 3.5 mm jack इसके अंदर आपको मिल जाता है और एक चीज़ जो मुझे काफी पसंद आती है OnePlus के नदर जो side के जो इनके button है जो matte finish है कई बार ही मुझे ऐसा लगता है कि जो उस पे जो काम करते तो कई बार देखने की भी जरुरत नहीं पड़ती है iPhone वाला तो आपको feel उसके अंदर नहीं आएगा experience उसके अंदर नहीं है हो सकता है software upgrade हो तो उस तरह की feeling उसके अंदर आनी start हो जाए बट फिलाल जितने मैंने reviews देखे उनके अंदर जो gesture का experience है वो इतना कमाल का भी नहीं दिखाई दे रहा है बाकि camera की भी आने वाले time में बात मालूम पड़ेगी और जो battery है उसके बारे में भी performance आने वाले time में मालूम पड़ेगी बाकि dash charging का support है थोड़ी से जल्दी है चार्ज हो जाता है हाँ एक बात मैं आपको बताना कैसे बुल गया गेमिंग का इसके अंदर आपको option मिलेगा मतले आप अगर game खेल रहे हैं तो आपको performance काफी अच्छी मिले जैसा की sorry जैसा की Samsung के phone के अंदर मैंने देखा था कि gaming mode चालो जाता है पहले OnePlus के अंदर भी था gaming mode लेकिन अभी दोन ने क्या कर दिया dedicated gaming mode के अंदर ऐसा किया है कि अगर आप online अगर आप game खेल रहे हैं तो आपको जो background में जितनी apps चल रहे हैं जो net use कर रहे हैं उनकी preference को यह बिल्कुल कम कर देते हैं और रोक देते हैं ताकि आपकी gaming का experience जो काफी अच्छा हो जाए बाकी Bluetooth 5.0 आपको मिलने वाला है तो आज थोड़ा सा मतले कि तव्यत मेरी नासाज होगी थोड़े गला मेरा खराब हो रहा और खासी हो रही है जल्दी तव्यत भी ठीक होगी और हाथ में होगा मेरे OnePlus 6 जिसका मैं आपको पूरा एक hands-on review दूँगा उमीद करता हूँ दोस्